Embrace the power of knowledge at संस्कृती उनिवर्सिटी, ranked first in most promising university in engineering and management in India, visit www.sंस्कृती सेक्टर आठ स्थित बिजली घर के पास बुधवार सुबह एक जुगी में आग लग गई हाथसे में एक परिवार की तीन बच्ची समेत पांच लोग जुलस गए जिनने गंभीर हालत में इलाज के लिए जिला अस्पताल में भरती कराया गया वहीं इलाज के दौरान गंभीर रूप से जुलसी तीनों बच्चीयों की मौत हो गई बच्चियों के पिता को गंभीर हालत में इलाज के लिए दिल्ली के सफदरजन अस्पताल में रेफर किया गया है जहां उनकी हालत नाजुक बनी हुई है वहीं जिला अस्पताल में भरती बच्चियों की मा की हालत स्थिर है जेजे, कॉलोनी में इरिक्षा की बैटरी चार्जिंग करने के दौरान बैटरी फटने से बिजली घर के पास एक जुगी में आग लगी फेज एक कोतवाली पुलीस ने मामले की जाच शुरू कर दी है DCP नौएडा राम बदन सिंग का कहना है कि फेज एक कोतवाली क्षेत्र के अंतरगत सेक्टर आठ स्थित जुगी जोपडी कॉलोनी में बिजली घर के पास एक मकान में बुधवार सुभा चार बजे आग लगने की सूचना मिली थी सूचना पर तुरंग फेज एक फायर सर्विस स्टेशन की एक गाड़ी मौके पर पहुची और आग पो बुझाया जाच पर पता चला है कि एक परिवार के पांच लोग घर में सोय हुए थे जिसमें तीन बच्चियां और पती पत्नी थी इस हाथसे में दौलत राम, 32, उनकी पत्नी नीनू, 30, वो उनकी पुत्रियां आस्था, 10, 9, 7, वो आराध्या, 5, आग में जुलस गए है सभी को पहले जिला अस्पताल ले जाया गया जहां डौक्टरों द्वारा आराध्या, नैना वो आस्था को मृत घोशित कर दिया दौलत राम को हायर सेंटर सफदर्गंज दिल्ली रेफर कर दिया गया है वही नीनू की हालत स्थिर है कुलीस जांच में पता चला है कि मैनपूरी का दौलत राम इरिक्षा चालक है वह किराय के मकान में जुगी चोपडी में एक कमरे में परिवार के साथ रहता है